दोस्तों डीआर एजुकेशन के इस ऑफिशियल यूट्यूब चैनल पे आप सभी का स्वागत है। देखिए दोस्तों, इंडियन नेवी के अंदर सिविलियन स्टाफ की नई वैकेंसीज आई हुई हैं डिफरेंट डिफरेंट पोस्ट के ऊपर। आज का जो हमारा सेशन है इसमें मैं फायर इंजन ड्राइवर का जो एप्लीकेशन फॉर्म है वो किस तरीके से आप फिल कर सकते हैं, Step by Step एक एक पॉइंट क्लियर करने वाला हूं। तो वीडियो को आप एंड तक जरूर देखिएगा, आपके सारे के सारे डाउट्स हैं वो क्लियर हो जाएंगे। और दोस्तों इस चैनल पर अगर आप पहली बार विजिट कर रहे हैं तो चैनल को भी जरूर से जरूर सब्सक्राइब कर लेना, क्योंकि इसी प्रकार की इंपॉर्टेंट वीडियोस आगे भी आपको इस चैनल के ऊपर मिलती रहेंगी। देखिए, अगर मैं सबसे पहले बात करूं, गूगल के ऊपर आपको यहाँ पे टाइप कर देना है ज्वाइन इंडियन नेवी। जैसे आप टाइप करेंगे उसके बाद यहाँ पे ऑफिशियल वेबसाइट आपके सामने निकल करके आ जाएगी, या सबसे ऊपर वाली जो वेबसाइट है उसके ऊपर आपको क्लिक कर देना है। जैसे ही क्लिक करेंगे उसके बाद इस तरीके की वेबसाइट आपके सामने निकल करके आ जाएगी। इस ऑफिशियल वेबसाइट का लिंक मैंने डायरेक्ट इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में भी दे दिया है, तो वहां से जाकर के भी आप डायरेक्टली इस पेज पे पहुंच पाएंगे। पहली बात तो मैं ये बता दूं आपको, एप्लीकेशन फॉर्म भरने से पहले आप अपनी एक फ़ोटो, आपके सिग्नेचर, आपके जितने भी डॉक्यूमेंट्स हैं जैसे कि टेंथ, प्लस टू, आपका आधार कार्ड और इसके अलावा ड्राइविंग लाइसेंस, इनके सबके पीडीएफ फॉर्मेट आप तैयार कर लीजिएगा। जो आपकी जो भी यानी डॉक्यूमेंट्स हैं उनकी सभी की आपको पीडीएफ तैयार करनी है, ना कि इमेजेस तैयार करनी है। इमेज अपलोड नहीं होंगी, पीडीएफ आपको अपलोड करनी पड़ेंगी। वो आगे मैं आपको फॉर्म भरते टाइम बताने वाला हूं कहां पे क्या अपलोड भी करना है। ठीक है, क्या बताया मैंने, टेंथ प्लस टू कैटेगरी का, इसके अलावा ड्राइविंग लाइसेंस और इसके अलावा आपका आधार कार्ड, ये सारी चीजें आप तैयार कर लो। इनमें से जो भी डॉक्यूमेंट्स अपलोड करने हो आप Step by Step अपलोड करते जाना, वहां पे सारी चीजें आपसे अपलोड करवाई जाएंगी। फायर इंजन ड्राइवर के लिए सिर्फ एजुकेशन क्वालिफिकेशन मांगी गई है टेन प्लस टू प्लस में heavy motor vehicle driving licence. इसके अलावा कई कैंडिडेट्स डाउट क्रिएट करते हैं, सर एक्सपीरियंस कहां से लेकर के आए, क्योंकि उसमें एक एक्सपीरियंस का भी ऑप्शन आएगा। तो अगर आप एक्सपीरियंस बनवाए हुए हैं, आपके पास एक्सपीरियंस है, तो आप वो डिटेल्स फिल कर सकते हैं। अगर आपके पास एक्सपीरियंस सर्टिफिकेट नहीं है तो आप नीचे दिए हुए स्किप के बटन के ऊपर स्किप करके उस ऑप्शंस को ही रिमूव कर सकते हैं, यानी कि आपका एप्लीकेशन फॉर्म सबमिट हो जाएगा, आपको टेंशन नहीं लेनी है, क्योंकि इसमें एसेंशियल में सिर्फ और सिर्फ टेन प्लस टू और heavy motor vehicle driving licence मांगा हुआ है। समझ में आ गई बात? तो सारी चीजें आ, आगे आप Step by Step देख लीजिएगा कैसे मैंने एप्लीकेशन फॉर्म फिल किया है। मैंने आपको एक डेमो देने के लिए मैंने अपनी जो जुड़ी हुई डिटेल्स हैं वो सारी फिल की हैं और लास्ट तक आपको दिखाया है कैसे एप्लीकेशन फॉर्म फिल करना है।
देखिए, सबसे पहले आपको ज्वाइन नेवी के ऊपर क्लिक करना है। उसके बाद नीचे जाएंगे तो वे टू ज्वाइन पे क्लिक करके और नीचे सिविलियन पे क्लिक करके और उसके बाद सबसे नीचे I N C E T 2024 वाले पे क्लिक करना है। ओके करके इस पेज पे पहुंच जाना। यहाँ पे एक बटा दो हज़ार चौबीस न्यू पे क्लिक करना है आपको। क्लिक करते ही और यहाँ इस पेज पे पहुंच जाएंगे। यहाँ पे एक तो रजिस्टर का ऑप्शन दिया हुआ है, एक लॉगिन का ऑप्शन दे रखा है। तो Click here to register पे क्लिक कर दो या रजिस्टर के ऊपर किसी पे भी क्लिक कर सकते हैं, क्योंकि आप नए यूजर हैं तो रजिस्टर के ऊपर क्लिक कर देंगे। उसके बाद यहाँ पे आप अपनी रजिस्टर्ड ईमेल आईडी फिल करेंगे और उसके बिल्कुल सामने मोबाइल नंबर दिया हुआ है उसको फिल करना है। तो ये दोनों चीज़ वहीं फिल करें।
जो एक्टिव हो, चाहे ईमेल आईडी हो चाहे मोबाइल नंबर, दोनों एक्टिव होने चाहिए क्योंकि इनके ऊपर ओटीपी और ईमेल जाएगा, तो इसलिए आपको दोनों एक्टिव भरने हैं। नीचे जो कैप्चा कोड दिया है इसको फिल करके और नीचे जो रजिस्टर का ऑप्शन दे रखा है उस रजिस्टर के ऑप्शन के ऊपर आपको क्लिक कर देना है। जैसे क्लिक करेंगे ये एक पॉपअप आएगा, इसके ऊपर ओके कर देना है और उसके बाद आपका रजिस्ट्रेशन हो जाएगा। जो कंफर्मेशन मैसेज है वो आपकी रजिस्टर्ड ईमेल आईडी के ऊपर रिसीव होगा। तो आपने जो अभी ईमेल आईडी फिल करी है उस ईमेल को अपने मोबाइल या लैपटॉप के अंदर ओपन करो और उसके अंदर जो ईमेल आया है उस पर कंफर्मेशन आया है, तो click here to confirm this message, उसके ऊपर क्लिक करके और एक ओटीपी जनरेट होगा जो आपके रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर के ऊपर आएगा। तो वो मोबाइल नंबर जो है वो एक्टिव होना चाहिए जिसके ऊपर ओटीपी आ रहा है। जो ओटीपी आएगा उसको फिल करके और एक अपना नया पासवर्ड आप जनरेट कर सकते हैं। पासवर्ड में ये ध्यान रखना, जो भी पासवर्ड बनाएं उसमें सबसे पहला जो लेटर है वो कैपिटल लेटर होना चाहिए, ठीक है। जैसे मेरा नाम दीपक है मान लो, या और कोई भी आप पासवर्ड बना रहे हैं तो उसमें जो पहला लेटर है ना, जैसे दीपक का डी बड़ा होना चाहिए, बाकी चाहे छोटे कर सकते हैं। उसके बाद पासवर्ड जनरेट करने के बाद यहाँ लॉगिन में अपनी रजिस्टर्ड ईमेल आईडी जो आपने फिल करी थी वो फिल करनी है और जो पासवर्ड दे रखा है उसमें आपने नया जो पासवर्ड बनाया है उस पासवर्ड को यहाँ पे फिल करके और नीचे जो कैप्चा कोड दे रखा है उस कैप्चा कोड को फिल करके और यहाँ नीचे जो लॉगिन का ऑप्शन दे रखा है उसके ऊपर आपको क्लिक करना है। जैसे ही लॉगिन करेंगे तो आपका जो एप्लीकेशन फॉर्म है वो ओपन हो जाएगा। जैसे इस प्रकार से या सेव और नेवर का ऑप्शन आएगा तो सेव कर सकते हैं पासवर्ड को, नहीं तो नेवर कर सकते हैं। तो यहाँ पे देखो अलग अलग पोस्ट के नेम आने शुरू हो चुके हैं। तो आपको किसका फॉर्म भरना है, फायर इंजन ड्राइवर का। तो यहाँ पे देखो एक तो अप्लाई नाउ लिखा हुआ है, एक असेंशियल क्वालिफिकेशन। तो असेंशियल क्वालिफिकेशन मैं आपको ऑलरेडी बता चुका हूँ, टेन प्लस टू इसमें मांगा गया है और हैवी लाइसेंस, दो चीज़ें मांगी गई हैं जो असेंशियल हैं, सबसे ज़्यादा ज़रूरी हैं। एक्सपीरियंस इसमें कोई ज़रूरी नहीं है, लेकिन फिर भी एक्सपीरियंस की डिटेल्स अगर आप फिल करना चाहें तो फिल कर सकते हैं, आगे जा करके मैं आपको दिखाऊंगा भी। उससे पहले आप अपने सारे डॉक्यूमेंट्स हैं वो पीडीएफ फॉर्म में तैयार कर लीजिए, जैसे कि टेंथ है, प्लस टू है, आधार कार्ड है, लाइसेंस है या कैटेगरी सर्टिफिकेट है। ये सारे पीडीएफ फॉर्म में अपने पास रख लो क्योंकि इसमें अपलोड करने होंगे। तो यहाँ पे आई हेयर बाई वेरीफाई पे टिक करके वो नीचे सेव कर देना है। जैसे सेव करोगे ओके करके और नेक्स्ट पेज पे पहुंच जाएंगे। यहाँ पे आपकी डिटेल्स फिल करनी है, जैसे कि आधार कार्ड नंबर आप फिल करेंगे, उसके बाद नीचे आपका नाम दे रखा है तो नाम कंफर्म करेंगे। फर्स्ट नेम है सिर्फ तो फर्स्ट नेम फिल करेंगे दोनों जगह, जैसे कि मैंने यहाँ पे भर के आपको बताया दीपक दीपक कंफर्म करेंगे। लास्ट नेम अगर आपका है तो लास्ट नेम में फिल कर देंगे, अदरवाइज कोई जरूरी नहीं है। फर्स्ट नेम मैंडेटरी है क्योंकि स्टार मार्क किया हुआ है ना, तो फर्स्ट नेम ही जरूरी है। उसके बाद आपका जेंडर फिल करेंगे, नाम चेंज तो नहीं करवाया वो बताएंगे।
मैरिटल स्टेटस यानी आप अनमेरिड है, मैरिड हैं, वो फिल करेंगे। अगर आप अनमेरिड हैं तो कोई दिक्कत नहीं, मैरिड हैं तो स्पाउस का नाम यहाँ पे फिल कर देंगे, जैसे मैंने यहाँ पे फिल कर दिया। उसके बाद यहाँ पे अगर आप नीचे जाएंगे तो कैटेगरी फिल करनी है, जनरल से हैं तो जनरल से कैटेगरी फिल कर सकते हैं और अदर कोई कैटेगरी है तो वो फिल करेंगे। उसके बाद जैसे मान लो आपने रिजर्वेशन लेना है तो उस कैटेगरी का सर्टिफिकेट आपको यहाँ पे अपलोड करना पड़ेगा। ओबीसी के लिए डिक्लेरेशन होती है तो आप ओबीसी डिक्लेरेशन आप अपलोड कर सकते हैं यहाँ पे। और उसके बाद नीचे जैसे डिसेबल तो आप नहीं होंगे, ओबीसी बात है, तो नो कर देंगे डिसेबल के ऊपर। और उसके बाद नीचे एक्स सर्विसमैन दे रखा है तो अगर आप एक्स सर्विसमैन है तो यस कर देंगे, अदरवाइज नो कर देंगे। स्पोर्ट्स पर्सन है या कोई डिफेंस सर्विस पर्सनल है तो नो नो कर देंगे, अगर आप हैं तो यस कर देंगे, अदरवाइज नो कर देंगे। इनमें सभी में स्पोर्ट्स पर्सन है तो नो कर देंगे। उसके बाद यहाँ पे नीचे आपको फोटो और सिग्नेचर अपलोड करना है। उसके बाद नेक्स्ट पेज पे आपको नेशनलिटी, ठीक है, अगर आप इंडिया से हैं तो इंडिया से, नेपाल से हैं तो नेपाल से, बाकी आपको रिलीजन आपको फिल करना है। उसके बाद यहाँ पे जो कमांड है, जैसे कई पूछते थे सर कमांड कौन से कमांड से हम फॉर्म फिल कर सकते हैं, तो प्रेफरेंस भरवाई जा रही है यहाँ पे कि आपकी पोस्टिंग कौन से कमांड पे आएंगी, तो आप उस हिसाब से प्रेफरेंस यहाँ पे चूज कर सकते हैं। तीनों अलग अलग आपको फिल करनी पड़ेंगी। उसके बाद आपको लाइव जो आपकी फोटो वो कैप्चर करनी पड़ेगी, चाहे डैश कैम से कर सकते हैं, डैश कैम मतलब आपका जो लैपटॉप का कैमरा है उससे कर सकते हैं, या मोबाइल से आप फिल कर रहे हैं तो मोबाइल का कैमरा है उससे अलग, चार चार अलग आपको एंगल से यहाँ पे फोटो अपलोड करनी है। ये देखो चार फोटो हैं, तो सभी पे क्लिक करके आपको चार अलग अलग फोटो यहाँ पे कैप्चर करनी पड़ेंगी। उसके बाद नेक्स्ट पेज पे अपना जो भी एड्रेस है, कम्युनिकेशन एड्रेस, वो यहाँ पे फिल करना पड़ेगा डिटेल से। उसके बाद दोबारा से आपको यहाँ पे एजुकेशन क्वालिफिकेशन बताई हुई है, तो भैया आपने असेंशियल क्वालिफिकेशन पास कर रखी है तो यस कर देंगे। उसके बाद आपके पास हैवी ड्राइविंग लाइसेंस है, यस कर देंगे। सर्टिफिकेट नंबर में अपना ड्राइविंग लाइसेंस नंबर यहाँ पे फिल करना है और सामने अपलोड सर्टिफिकेट का ऑप्शन दे रखा है, इसमें अपना लाइसेंस जो है वो पीडीएफ फॉर्म में अपलोड करना है। मैंने बताया था सारे डॉक्यूमेंट्स अपलोड करने पड़ेंगे, टेंथ प्लस टू लाइसेंस, ये सारी चीज़ें अपनी तैयार रखो पीडीएफ फॉर्म में। जैसे टेंथ और प्लस टू की डिटेल्स फिल हो जाती हैं, उसके बाद नेक्स्ट आपको स्टेप अपनाना है जो है एक्सपीरियंस। एक्सपीरियंस अगर आपको फिल करना है तो आप सारी चीज़ें फिल कर सकते हैं, नहीं तो स्किप भी कर सकते हैं अगर आपके पास कोई भी एक्सपीरियंस नहीं है तो। नेम ऑफ एम्प्लॉयर के अंदर जिस डिपार्टमेंट में या जो आपको नौकरी दे रहा है उसका नाम फिल करना है। कभी एम्प्लॉयर के अंदर अपना खुद का नाम फिल कर दो, फील्ड फ्रॉम टू कब से लेके कब तक, उसके बाद सैलरी और अपना एक्सपीरियंस सर्टिफिकेट अपलोड करना है। नेक्स्ट करके आपको यहाँ पे एग्जामिनेशन सिटीज हैं, वो तीन अलग अलग एग्जामिनेशन सिटीज आप चूज कर सकते हैं, प्रेफरेंस भरवाई जा रही हैं, उसके हिसाब से आपका रिटर्न एग्जामिनेशन का जो प्लेस है वो दिया जाएगा, यानी दिल्ली होगा, जयपुर होगा, लुधियाना होगा, जहाँ पे भी होगा, मतलब ये सारे एग्जामिनेशन सिटीज यहाँ पे दे रखे हैं। तो मैंने तीन अलग अलग अपने नज़दीक के भरे हैं आपको सिर्फ दिखाने के लिए कि भाई आप इस तरीके से तीन अलग अलग एग्जामिनेशन सिटीज़ हैं वो अपनी प्रेफरेंस के हिसाब से यहाँ पे फिल कर सकते हैं। जैसे मैंने दिल्ली, जयपुर और चंडीगढ़ को चुना है, तो आप अपने नज़दीकी जो भी सिटी है उनको चूज कर सकते हैं। उसके बाद यहाँ पे डिक्लेरेशन आएंगी, तो इन पे टिक करके आपको सबमिट एप्लीकेशन के ऊपर क्लिक कर देना है। ओके करेंगे। उसके बाद नेक्स्ट जो आपका प्रोसीजर रहेगा वो पेमेंट का रहेगा। जो आपकी एप्लीकेशन फ़ी है वो यहाँ से डिटेक्ट करनी पड़ेगी। उसके लिए net banking, debit card, credit card से आप अपनी पेमेंट है वो कर सकते हैं।
और यानी यहाँ पे क्यूआर का भी ऑप्शन दिया हुआ है तो क्यूआर कोड से भी आप पेमेंट कर पाएंगे। ठीक है, इस तरीके से आपका एप्लीकेशन फॉर्म सबमिट हो जाएगा और आपका एप्लीकेशन फॉर्म वो जनरेट हो जाएगा। ठीक है।